Hello everyone, my name is Abhijeet Tiwari. I hope you are doing well. सबसे पहले आपको एक बात बोलनी थी, thank you so much जो आपने पहले वाले video में मेरा रिस्पांस दिया, जो कि मैंने बनाया था सीए के प्रपोज जो नया सिलेबस आने वाला है उसके ऊपर। अगर आपने नहीं देखा तो जाके देखिए, और जिन्होंने भी देखा thank you so much for the love. आज इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं articleship ज्वाइन करने से पहले आपको क्या-क्या पॉइंट ध्यान में रखना चाहिए, और articleship ज्वाइन कर रहे हो तो आप किस फर्म में करो, क्या है। एक, एक CA student बहुत एनजाइटी रहती है उसके मन में कि यार मैं ज्वाइन गलत फर्म में ना कर लूँ, क्योंकि ये तीन साल दो साल का पीरियड है मेरा। अगर मान लो मैं अच्छा नहीं कर पाया, इसमें अच्छा मेरे को एक्सपीरियंस नहीं मिला, तो मेरी जॉब खराब हो सकती है, मेरा प्रोस्पेक्ट, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट खराब हो सकता है। तो मैंने इस पॉइंट, इस video के अंदर हर चीज़, हर चीज़ जो कि मैं उस समय प्रॉब्लम फेस कर रहा था उसको कंसिडर करके, और मैंने इस video को बनाने से पहले कम से कम दस पंद्रह फ्रेंड्स से पर्सनली बात की है कि क्या बनाना चाहिए, इसमें क्या टॉपिक कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि मेरा प्रॉब्लम अलग हो सकता है, किसी दूसरे का अलग हो सकता है। तो हर पॉइंट को जॉट डाउन करके मैंने समरी में ये video बनाने की कोशिश की है, और आपको डेफिनेटली ये हेल्प करने वाला है। और आपको इस टाइप की video, जिस टाइप की भी video चाहिए, ये चाहिए, articleship के ऊपर चाहिए, किसी का रिवीजन चाहिए, कुछ भी चाहिए, तो आप मेरे को इस, अ, video के कमेंट में बता दीजिएगा, मैं उसके ऊपर video बना दूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि कौन कौन से पॉइंट है जो कंसिडर करना चाहिए आपको articleship ज्वाइन करने से पहले। Join the firm of your interest. ठीक है, इंटरेस्ट अब आपको किस किस फील्ड में काम कर सकते हो। सबसे पहला है फाइनेंस, ठीक है, फिर इनकम टैक्स हो गया, उसके बाद GST, internal audit, state audit, merger and acquisition, product, project financing, equity research. ये मैंने कुछ नाम लिखे हैं एक्सेट्रा। और भी बहुत सारे फर्म हो सकते हैं, बहुत सारे फील्ड में काम करते हैं और बहुत अच्छी अच्छी फर्म हैं इंडिया में। ठीक है, तो आपको पहले देखना पड़ेगा कि मेरे को इंटरेस्ट किस, किस फील्ड में है। मान लो किसी को इनकम टैक्स पढ़, पढ़ा तो बहुत पसंद आया, तो उसको लगता है कि यार मेरे को इनकम टैक्स में ही अपना करियर बनाना है। किसी को इनडायरेक्ट टैक्स में, जीएसटी में इंटरेस्ट आया, किसी को मर्जर एंड एक्विजिशन में आता है, किसी को इक्विटी रिसर्च में आता है। तो वो आपको देखना पड़ेगा कौन से फर्म में। अब आप बोलोगे कि सर मेरे को तो पता ही नहीं चलता कि मैं किस, अ, मेरे को किस चीज़ में इंटरेस्ट है। तो कोई बात नहीं, आपको पता करने का सिंपल रूल बताता हूँ। आपने आठ सब्जेक्ट पढ़ा इंटर में, आठ सब्जेक्ट या फिर छह सब्जेक्ट, अगर न्यू स्कीम से आप दे रहे हैं तो छह सब्जेक्ट पढ़ा होगा। तो अगर आप जो सब्जेक्ट पढ़े उसमें से कोई तो ऐसा सब्जेक्ट होगा जो आप दिल से प्यार करते होगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप किसी भी सब्जेक्ट को प्यार ना करो, जस्ट कर रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। CA student मैंने तो अभी तक नहीं देखा है, आप फोर्सफुली कर रहे हैं तो आप प्यार कर लोगे धीरे से, बट कोई तो ऐसा सब्जेक्ट होगा जिससे आप दिल से प्यार करते होगे। ठीक है, तो उस पे आप कोशिश कर सकते हो कि मैं इसमें articleship लूं और उसमें ही मैं करियर बना लूं, तो मेरा क्या होगा, एक एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा articleship में मान लो articleship के बाद आपको करियर चेंज करना हो तो वो कर सकते हो, बट आपको इंटरेस्ट किसमें आ रहा है, क्योंकि एक होता है कि सबका रहता है कि मेरे को यार इसमें जैसे इनकम टैक्स में जैसे मैंने काम किया है, इंटरनल ऑडिट में काम किया है फर्स्ट ईयर में, और उसके बाद सेकंड ईयर में मैं फर्म चेंज किया तो मैं बाकी सब में भी लगभग काम कर लिया हूँ, ठीक है। तो मेरे को अब पता है कि मेरे को क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है, क्या करना है, उसके अकॉर्डिंगली मैंने फर्म सेलेक्ट किया था, ठीक है। अब मान लो आपको इंटरेस्ट पता नहीं चल रहा है मेरा कि कौन से फील्ड में मेरा इंटरेस्ट है, क्या इंटरेस्ट है, कहाँ पर जाना है, कुछ पता नहीं चल रहा है, तो आप किसी स्पेशलाइज्ड फर्म में ना जाकर मिड साइज में जाओ। मिड साइज में क्या होगा, आपको बहुत वेराइटी ऑफ वर्क करने मिलेगा। मतलब आप जीएसटी भी कर सकते हो, आप इनकम टैक्स भी कर सकते हो, आप टीडीएस भी कर सकते हो, इंटरनल ऑडिट भी कर सकते हो, स्टेट ऑडिट भी कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, आप हर चीज़ टेस्ट कर लोगे ना तो आपको पता चले रहेगा यार कि हाँ मेरे को अब आगे करियर इसमें बनाना है, क्योंकि आप ऐसा कॉमन वाला काम नहीं कर सकते, ठीक है। आपको किसी चीज़ को तो अच्छे से आना पड़ेगा और कॉमन भी बनना है तो आपको पता तो होना चाहिए भैया मेरे को क्या क्या सीखना है, ठीक है। तो आप उसमें इंटरेस्ट के हिसाब से देख सकते हो। उसके बाद ज्वाइन करना है आपको बेस्ट फर्म। बेस्ट फर्म मतलब जो आपको आपके इंटरेस्ट को अलाइन करता है उस फील्ड में टॉप फर्म जो भी हो उसको ज्वाइन करो। वो हो सकता है कि आपके सिटी के बाहर हो, सिटी के बाहर हो, सिटी के बाहर भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आप घर वाले को कन्विंस करके जा सकते हो, क्योंकि आपका सिटी के अगर बाहर भी है, आप इस articleship फेज में अपना सीवी बिल्ड करते हो, प्रोफाइल बिल्ड करते हो, उसके बेसिस में ही आपको आगे जाके जॉब मिलते हैं। Articleship is like a mould, mould मतलब सांचा, आप जैसे जिस सांचे में जो डालोगे वो ही निकल के आएगा, ठीक है। तो articleship आप अपना रिस्ट्रिक्टेड मत रहने कि यार अपन छोटे सिटी से हैं तो अपन क्या, मैं भी छोटे सिटी से था, मैं पुणे में जाके articleship किया और मैं जहाँ articleship किया हूँ वो one of the best firm था इंटरनल ऑडिट में। एंड मैं तो फॉर्चुनेट था कि मैं जितने भी असाइनमेंट किया सब लिस्टेड कंपनी में किया। लिस्टेड कंपनी में करने में आपको अलग ही एक्सपोजर आता है और लिस्टेड कंपनी में आपको you have to be very particular about everything, ठीक है। आप कुछ भी गलती वहां पर नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो मेरा एक्सपोजर था। वो कैसे मिला, अगर मैं अपनी सिटी में रहता तो मेरी सिटी में क्या बहुत मतलब एक दो फर्म होंगे जिसके लिस्टेड कंपनी के ऑडिट होंगी, तो ऑडिट उनके पास ही नहीं है तो वो मेरे को काम कैसे देंगे, ठीक है। तो आप बेस्ट सिटी में जाइए क्योंकि वो पोस्ट क्वालिफिकेशन आपको हेल्प करेगा। सीए बनने के बाद आपको बहुत हेल्प करता है, क्योंकि देखो सीए में articleship का रोल बहुत बड़ा है, ठीक है। अब बुकिश नॉलेज तो सब बच्चे रख लेते हैं, बट इंटरव्यू में सेलेक्ट वही होता है जिसको बुक, देखो मेरा सिंपल सा फंडा है, बुक की नॉलेज आपको इंटरव्यू तक पहुंचाएगी, मतलब आपको डिग्री इंटरव्यू टेबल तक पहुंचा देगी, बट इंटरव्यू पार कौन करवाएगा, जो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज है। और प्रैक्टिकल नॉलेज आप किसी के बुक पढ़ के नहीं ला सकते, इम्पॉसिबल है। आप स्विमिंग सीख सकते हो क्या बुक पढ़ के? स्विमिंग आप बेस्ट बेस्ट बुक खरीद लो, ठीक है, और घर में पूरा ऐसा ऐसा करके कुछ भी कर लो, आप नहीं सीख सकते, ठीक है। तो articleship वो है जो ट्रेनिंग पीरियड आप कर रहे हो उसी के बेसिस में आपको जॉब मिलने वाला है, क्योंकि इंटरव्यू जब आप देने जाओगे तो उसी के बेसिस में आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो मैं तो प्रेफर करूंगा जो भी आपके फील्ड में बेस्ट फर्म हो उसी को ज्वाइन करो, ठीक है।
अब उसके बाद विच फर्म टू ज्वाइन, ठीक है, इट डिपेंड्स आपको जॉब करना है कि प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करना है तो आप मिड साइज या फिर स्मॉल, स्मॉल में प्रेफर नहीं करता, मिड साइज फर्म में जाओ। देखो जिसका कुछ रिस्ट्रिक्शन है कि यार हमारे घर में से जाने नहीं दे रहे हैं, ये है वो है, अब मान लो जेन्युइनली है भी, ठीक है, और आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है, जॉब करना है तो अलग रहेगा, पर प्रैक्टिस का पहले बताया तो अगर प्रैक्टिस करना है तो आप ऐसी फर्म में ज्वाइन करो जहां पर आपको बहुत सारा एक्सपोजर मिले, जो कि आप प्रैक्टिस में काम मिला सकते हो। मान लो आप एकदम M and A merger and acquisition में काम करना चाह रहे थे, ठीक है, और मान लो आप articleship में पूरा मर्जर एंड एक्विजिशन सीखे हो, उसके आप प्रैक्टिस में आओगे तो पहला आपको क्या लगता है असाइनमेंट मर्जर एंड एक्विजिशन का मिलेगा। आपके पास अभी हिस्ट्री ऑफ वर्किंग है ही नहीं अपने दम पे, तो आपको मर्जर एंड एक्विजिशन मिल ही नहीं सकता इंडिविजुअल, अगर आप सोल प्रोप्राइटर मतलब एक खुद फर्म चालू कर रहे हो तो, तो नहीं मिल सकता। तो आपको प्रैक्टिस करना है तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि मेरे को हर चीज़ थोड़ा थोड़ा आना ही चाहिए, ताकि मैं क्लाइंट आए तो मैं उसका काम ले सकूं, और काम से आप धीरे धीरे एक्सपर्टीज हो गया आप कर सकते हैं। तो अगर जिसको प्रैक्टिस करना है वो मिड साइज या फिर स्मॉल साइज फर्म में जा सकता है। और जिसको जॉब करना है, अब जॉब भी वो इंडस्ट्री में करेगा या फिर फर्म या बिग फोर में करेगा, ठीक है। अगर इंडस्ट्री में जाना है तो articleship के फेज में आईसीएआई अलाउ करती है कि आप industrial training के लिए जा सकते हो, ठीक है। तो आपको अगर इंडस्ट्री में जाना है तो आप industrial training मेरे हिसाब से आपको जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए? क्योंकि आपको इंडस्ट्री का एक्सपोजर पहले ही मिल जाता है। अगर मान लो इंटरव्यूअर के पास दो कैंडिडेट गए हैं जो एक नॉर्मल articleship किया है और ये articleship प्लस industrial training किया, तो मैं तो इसको प्रेफर करूंगा। क्यों? क्योंकि इसको इंडस्ट्री के बेसिक एटिकेट्स, बेसिक वर्किंग पता है, इसको ज़्यादा इसको इसके training में खर्चा नहीं करना पड़ेगा मेरे को, इसके training में मेरे को खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मेरे पास दो सेम कैंडिडेट है जो कि ये भी सीए क्वालिफाइड है, ये भी सीए क्वालिफाइड है, इसका भी एक्सपीरियंस ऑलमोस्ट सेम है, इसका भी सेम है, तो मैं इसके ऊपर प्रेफर करूंगा जो industrial training कर चुका है। तो अगर आपको इंडस्ट्री में करना है तो industrial training करना चाहिए। और मैं तो सब बच्चों को सजेस्ट करता हूँ आप please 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 industrial training करो। जब आईसीएआई अलाउ कर रहा है तो आईसीएआई सोच के कर रहा होगा ना, ठीक है। क्यों कर रहा है? क्योंकि आप इंडस्ट्री में जाके एक्सपोज तो हो। मान लो किसी को प्रैक्टिस भी करना है ना, वो industrial training के लिए जा सकता है। क्यों जाए? क्योंकि उसको पता चलेगा कि यार मेरे को क्या करना है आगे। इंडस्ट्री में देखेगा तो आप, आप सौ लोग से नए लोग से मिलोगे, best people around the industry के साथ आप वर्क करोगे तो वो एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस देता है, ठीक है। और आपको बिग फोर में करना है तो आप मिड साइज में कर सकते हो, स्मॉल फर्म में कर सकते हो, या फिर बिग फोर में कर सकते हो। बिग फोर का मैंने भी इंटरव्यू दिया था। बिग फोर में क्या होता है, आप एक ही एरिया में स्पेशलाइज्ड हो सकते हो, ठीक है। मान लो आप इनडायरेक्ट टैक्स या फिर जीएसटी में आप गए, आप जीएसटी के महारत हो जाओगे, बट बाकी सब में आपको खुद फाइट करके आपको बाकी सब एरिया का नॉलेज लेना पड़ेगा। अगर आप खुद फाइट नहीं कर सकते, नहीं करते हो, तो आप बहुत पीछे रह जाओगे, ठीक है। बिग फोर क्या, आप बिग फोर में ही जॉब करना चाहते हो तो definitely go for big four, but आपको लगता है कि यार अभी मेरे को रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है अपने आप को, मैं बिग फोर में भी कर सकता हूँ और भी कहीं पर भी कर सकता हूँ, तो आप मिड साइज बेस्ट मैं बोलता हूँ मिड साइज, क्योंकि मिड साइज में आपको बहुत सारे डिपार्टमेंट मिलते हैं और हर डिपार्टमेंट में आप काम करके देख सकते हो कि मेरे को क्या अच्छा लग रहा है, क्या गलत लग रहा है, क्या मेरे लिए सही है, किसमें मेरे को करियर बनाना है। क्योंकि आप इतने अभी अर्ली फेज ऑफ लाइफ में हो, क्योंकि मैं अज्यूम करता हूँ कि आपका ये फर्स्ट जॉब होगा। फर्स्ट जॉब मतलब जिससे आपको पहले कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस होगा या फिर जॉब का एक्सपीरियंस होगा, तो आपको इसको बेस्ट बनाना है, ठीक है। तो आप अगर फर्म या बिग फोर में जॉब करना चाहते हो तो मिड साइज, मैं तो सब बच्चे को मिड साइज और उसके बाद industrial training के सजेस्ट करता हूँ। बिग फोर भी कर सकते हो। देखो आजकल हर चीज़ हवा बन गई, big four, big four, big four definitely big four में जो है वो बेस्ट पीपल है, ठीक है, बट उनको उनका प्रोस्पेक्टिव अलग रहता है। आपको थोड़ा थोड़ा सा मेरे को लगता है कि आना चाहिए, उसके बाद फिर बिग फोर में जॉब करो ना, जिसको बिग फोर में जॉब करना है, सीए बनने के बाद आठ दस लाख का पैकेज लेके करो, क्या दस हज़ार के लिए जॉब करोगे? नहीं, मत करो। इससे अच्छा आप देखो, बिग फोर के लिए मैं बायस नहीं हूँ, बहुत मैंने भी खुद इंटरव्यू दिया है, ठीक है। सर आप बिग फोर में आपने किया हो इसलिए आप बोल रहे हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। मेरे को हर चीज़ का एटलीस्ट जानना तो था। अगर मान लो मेरे को एक्सपर्टीज नॉलेज चाहिए रहता, अब मेरे को इतने अर्ली फेज में पता कैसे चलेगा कि मेरे को किस में एक्सपर्टीज बनाना है, मेरे को पता ही नहीं है इंडस्ट्री में क्या क्या है, क्या क्या ऑप्शन है, तो मैं कैसे बता सकता हूँ कि मेरे को बिग फोर में जाके जीएसटी डिपार्टमेंट में काम करना है, नहीं बता सकता। तो इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ सबको मिड साइज वाले में, और उसके बाद मिड साइज में काम कर लो आप, उसके बाद लास्ट ईयर में आप industrial training के लिए जाओ, ठीक है। Try to work in different department, ये बूस्ट करता है आपको सीवी। जैसे कि मेरे फर्म में फर्स्ट ईयर में जहाँ काम किया मैं, वो बेस्ट फर्म था, एंड मैं thanks बोलना चाहता हूँ अपने सब पार्टनर को, जिसमें मैं फर्स्ट ईयर में मिलिंद सर थे, तन्मय सर थे, शुरूज सर थे, फिर पराग सर थे, उन सबको thank बोलना चाहता हूँ क्योंकि वो इतने अच्छे से काम सिखाते भी थे और वहाँ पर काम करने का एक्सपोजर ही अलग था। मैंने तो फॉर्चुनेटली, मतलब मेरे मैनेजर कमलेश सर थे, उनको भी thanks बोलना चाहता हूँ, जो मेरे मैनेजर थे उनके अंडर में काम करके सिर्फ लिस्टेड कंपनी किया हूँ एक साल पूरा। मतलब ये तो मतलब ऐसा नॉर्मली नहीं होता कि आप सब लिस्टेड ही कंपनी करो। मेरा स्टार्ट भी लिस्टेड कंपनी से हुआ, एंड भी लिस्टेड कंपनी में हुआ, उसके बाद मैंने ट्रांसफर ले लिया था, वो मैं आगे बताता हूँ, ठीक है। तो आप डिफरेंट डिपार्टमेंट में कोशिश करो कि आप काम कर सको। क्यों? क्योंकि आप डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम करोगे तो डिफरेंट एक्सपोजर मिलेगा आपको कि हाँ यार मेरे को इनकम टैक्स में मजा आ रहा है, हाँ यार मेरे को इंटरनल ऑडिट में मजा आ रहा है, हाँ यार मेरे को स्टेट ऑडिट में मजा आ रहा है, तो आपको पता तो चलेगा। उसके आपके पास हर चीज़, आप देखो, आप शादी में गए हो, दस आइटम है, तो आप अगर एक आइटम खा के ही एक आइटम को बेस्ट बोल दे रहे हो तो आप तो नाइंसाफी कर रहे हो ना। नौ आइटम जो पड़ा है उसको भी खा लो पहले, उसके बाद बताना इनमें से बेस्ट कौन सा है, ठीक है। तो मैं प्रेफर करता हूँ कि आप मिड साइज में गए, उसके बाद फिर डिफरेंट डिपार्टमेंट में वहाँ पर काम करो, और हर फर्म अगर वो अच्छे हैं, ठीक है, वो आपको बात करना पड़ेगा कि कौन कौन से फर्म, मतलब आपको क्या क्या एक्सपोजर यहाँ मिलेगा। उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली आप डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम करो, ये हेल्प करता है आपके सीवी को, रेज्यूमे को बिल्ड करने में, बूस्ट करने में। आप कहीं पर भी जाओगे ना तो आपका चांस ऑफ सिलेक्शन बढ़ जाता है इससे, ठीक है। उसके बाद आप ज्वाइन कर लिए, जो भी फर्म है देख लिए, लिस्ट डाउन कर लिए, बेस्ट फर्म निकाल लिए, आप पहले रिव्यू लो किससे, पास्ट और या फिर प्रेजेंट आर्टिकल जिस फर्म में आप जाना है, डिजायर्ड फर्म जो आपका है उस फर्म में आप रिव्यू ले लो। रिव्यू क्या क्यों लेना है?
मान लो आप सोच के जा रहे हो कि मैं यहाँ ये सीखूंगा, यहाँ ये सीखूंगा, यहाँ ये सीखूंगा, बट वहाँ एक्चुअल में वैसा है वो कौन बता सकता है? जो पास्ट में उस कंपनी में या फर्म में काम कर चुका है या उस industrial training में काम कर चुका है, या फिर जो अभी कर रहा है। अब बोलोगे सर अपन कनेक्शन कैसे ढूंढे, आपके कोई तो फ्रेंड होंगे वहाँ पर, नहीं भी है तो लिंक्डइन, लिंक्डइन में आजकल हर चीज़ अवेलेबल है, ठीक है, आप उससे कनेक्शन बिल्ड करो, उनसे अंदर का इंसाइट पूछो कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर मान लो मेरा एक ग्रुप रुका हुआ है तो छुट्टी कितनी देती है, क्या है, मेरे हिसाब से वो अलाइन हो रहा है कि नहीं, तो उसके हिसाब से आप पास्ट और जो प्रेजेंट आर्टिकल है वहाँ के उनसे आप वो ले सकते हो, क्या बोलते हैं, रिव्यू ले सकते हो उस फर्म का। देखो एकदम क्रिटिकल एनालिटिक मत बन जाना कि नहीं नहीं आप भैया आर्टिकल फेज में हो तो एक बेसिक रिव्यू ले लेना और आपके हिसाब से अगर वो सही है तो you can go for this, ठीक है। बिफोर ज्वाइनिंग the firm सब चीज़ क्लियर कर लेना कि आपको लीव कितने मिलने वाली है, आपकी ऑफिस टाइमिंग क्या है, ट्रांसफ़र अगर मान लो इन केस लेना है तो आपको ट्रांसफ़र मिलता है कि नहीं, ठीक है, आपको अलाउ करते हैं कि नहीं at the end of industrial training. देखो ऐसा आप जाके इंटरव्यू में पूछोगे ना, आप अभी एक दिन में काम नहीं किए हो, ठीक है, तो आप एकदम बॉस बनने की कोशिश मत करना, बट हाँ आपको एक ओवरऑल बात करके उनके प्रेजेंट और पास्ट आर्टिकल से पता चल जाएगा कि यहाँ पर क्या है। मान लो पास्ट में कोई ऐसा केस हुआ है कि ट्रांसफ़र हुआ तो अलाउ कर देते हैं, कई जगह नहीं करते, आप कुछ भी करो एक्सटेंशन लगा देंगे पर आपको ट्रांसफ़र नहीं देंगे। कई जगह ऐसा रहता है कि industrial training नहीं देंगे, क्यों रहता है वो भी आपको बता देता हूँ रीज़न। आप मान लो तीन साल की articleship है, दो साल आप उस फर्म में काम किए और तीसरे साल में आप क्या बोलते हैं industrial training के लिए जा रहे हो, एक साल तो उनको आपको training देने में लगेगा, दूसरे साल आप सीखे, तीसरे साल आप बोल रहे हो जा रहे हैं करके, तो ये नहीं हो सकता। और ये जो लास्ट पॉइंट है वो मेरा पर्सनल एडवाइस है कि आप किसी भी रिलेटिव के फर्म को ज्वाइन मत करना। रिलेटिव फर्म को ज्वाइन मत करना मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहली बात बताता हूँ। मैं, मैं फर्स्ट ईयर में एक बहुत अच्छे फर्म में काम किया जो कि पुणे में था, मैं फर्म का नाम नहीं ले सकता। उसके बाद मुझे किसी रीज़न से ट्रांसफ़र लेना था अपने होम टाउन में, तो मेरे होम टाउन में एटलीस्ट चार से पाँच मेरे पहचान के या मेरे फादर के पहचान के सीएस थे जिनके यहाँ मैं जाके काम कर सकता था, बट मैं उनके यहाँ प्रेफर किया ही नहीं, ठीक है। क्यों नहीं किया उसका रीज़न बताता हूँ। आप जिस भी रिलेटिव के यहाँ जाएंगे, रिलेटिव या उनके किसी भी पहचान वाले के पास जाएंगे, तो उनके अंडर आप अच्छे से काम नहीं सीखते। क्यों? क्योंकि वो आपको डांट नहीं पाएगा, आप गलत करेंगे तो, और गलत करेंगे आप डांट नहीं पा, मतलब अगर वो डांट नहीं पाएगा तो आप कुछ अच्छा सीख भी नहीं पाएंगे। देखो कोई भी, कोई भी नया चीज़ सीखने में आप गलती करेंगे, आप गलती करेंगे तो आपको रेक्टिफाई करवाने वाला भी तो होना चाहिए कि आपको सही चीज़ बताए और उसको अच्छे से करवाए, थोड़ा सा प्रेशर मिलना चाहिए। देखो तो इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि रिलेटिव के पास आप जाके काम बिल्कुल मत करो। और उसके बाद भी किसी को करना है तो देखो आपका training ही सब चीज़ है, अगर आप उसमें ही ध्यान नहीं दे रहे हो तो आप सीए मतलब करियर में आपका उतना ज़्यादा जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो सकता है वो नहीं होगा। तो मैं कोशिश करूँगा, मैं अपने तरफ से सजेस्ट करूँगा कि आप किसी भी रिलेटिव के अंडर जाके काम ना करें, ठीक है। उसके आप देखते हैं सर, आप, आप बोलोगे कि सर च-, आपने हर चीज़ बता दिया, ये देखना चाहिए, वो देखना चाहिए, रिलेटिव के यहाँ नहीं जाना चाहिए, पास्ट आर्टिकल प्रेजेंट आर्टिकल से बात करना चाहिए, हर चीज़ आपको पता चल गया। आप बोलोगे सर कैसे सेलेक्ट करना है, कौन सी फर्म में जाना है, ठीक है। तो how to select a firm.
Identify the area in which you are interested, जिस इन, जिस एरिया में आप इंटरेस्टेड हो, जो कि मैंने पहला पॉइंट कवर किया था कि आपको आठ सब्जेक्ट पढ़े हो या छः सब्जेक्ट पढ़े हो उसमें आपको आया, या फिर आप किसी से बात करके आपको पता चला, या फिर आप, आप किसी को आइडलाइज करते हो कि मेरे को ऐसा बनना है और इस इंडस्ट्री में जाना है, इस लेवल पे जाना है, तो उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो आपको पता चल गया। उसके बाद आप लिस्ट डाउन करो फर्म का नेम और जो आपके एरिया से अलाइंड है, ठीक है। मेरे को मान लो इंटरनल ऑडिट में जाना है तो मैं स्टेट ऑडिट वाला नहीं देखूंगा, इंटरनल ऑडिट में कौन से बेस्ट फर्म है पूरे इंडिया का पहले निकालो, उसके बाद आपके रीच में कौन सा है। जैसे कि मैं छत्तीसगढ़ में रहता हूँ तो छत्तीसगढ़ में सबसे बेस्ट फर्म कौन सी है और इंडिया में बेस्ट फर्म कौन सी है। मेरे घर वाले अगर अलाउ कर रहे हैं तो मैं इंडिया के बेस्ट फर्म में जाके इंटरव्यू तो दिलाऊं या फिर कुछ तो करूँ, ठीक है। या फिर अगर मान लो मेरे घर वाले नहीं कर रहे तो मेरे रीच के पास कौन सा फर्म है उसको लिस्ट डाउन कर लो, ठीक है। फिर बिल्ड करो, बिल्ड या फिर फाइंड कनेक्शन जो कि उस फर्म में काम करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको बता दिया कि आपको बात तो करना पड़ेगा कि एक्चुअल वहाँ फर्म का सिनेरियो क्या है और इंटरव्यू कैसे होता है, उसका वहाँ का प्रोसेस क्या है, वहाँ आर्टिकल को हायर कैसे किया जाता है, वहाँ पर क्या पे आउट है, हर चीज़ आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आप कैसे ओन नेटवर्क भी यूज़ कर सकते हो, अपना पर्सनल कनेक्शन, या फिर आप LinkedIn, LinkedIn is the best source. और अगर आप, आपका अभी तक लिंक्डइन में आईडी नहीं बना है, प्रोफाइल नहीं बना है, तो प्लीज़ बना लो और मेरे को भी रिक्वेस्ट सेंड कर देना। अपन कुछ भी लगेगा articleship के लिए, आपको किसी भी फील्ड में आपको चाहिए कि सर आप इसमें गाइड कर दीजिए, इसमें गाइड कर दीजिए, आप बिल्कुल बेझिझक होके आप इस video के नीचे कमेंट कर सकते हो और मैं पक्का जितना भी मेरे को पता होगा, नहीं भी पता होगा तो मैं हर जगह से बेस्ट बेस्ट इंडस्ट्री के लोग से पता करके, जैसे कि मैं industrial training के लिए मैं बता रहा हूँ कि मैं क्रेडिट स्विस के लिए था, अब ट्राई किया था, जिसका छः लाख रुपए articleship में पैकेज है, मतलब articleship के थर्ड ईयर में मेरे को छः लाख का पैकेज मिल रहा था, ठीक है। तो उसका क्या प्रोसेस था, कैसे वहाँ के एचआर से कनेक्ट किया, कैसे मेरा इंटरव्यू शेड्यूल, वो हर चीज़। तो अगर आपको जानना है तो आप बताइएगा, ठीक है। उसके आपने लिस्ट डाउन कर लिया, फिर उसके बाद फिर कनेक्शन बिल्ड कर लिया, उसके बाद गिव इंटरव्यू एटलीस्ट तीन जगह। तीन जगह मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो आपका ये फर्स्ट कोई भी वर्किंग एक्सपीरियंस होने वाला है, कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस हो, वर्किंग एक्सपीरियंस हो, कुछ भी बोलो, इससे पहले मैं अज्यूम कर रहा हूँ आपने काम नहीं किया होगा, तो आपको पता ही नहीं है। जैसे कि मेरे केस में क्या हुआ, मैं पहला इंटरव्यू दिया उसी में सेलेक्ट हो गया। तो पहला इंटरव्यू देके सेलेक्ट होने में देखो हो सकता है कि मेरा ग्रूमिंग अच्छे से हुआ होगा, मैं सिमाइसे से था, पुणे से, तो मेरा हर चीज़ ओवरऑल अच्छा था, तो मेरा एक इंटरव्यू देके सेलेक्ट हो गया। बट मान लो मेरे को पता ही नहीं चला कि और क्या क्या दूसरी फर्म क्या क्या ऑफर कर रही है, मेरे को कंपेरेटिव एनालिसिस तो होना चाहिए ना। इसलिए मैं बोलता हूँ कम से कम तीन दो, उसमें से आप बेस्ट सेलेक्ट करो और इंटरव्यू के लिए आप प्रोसेस, उस प्रोसेस से गुजरते हो। देखो आप यूपीएससी एस्पिरेंट का एग्जांपल लेता हूँ मैं, यूपीएस, यूपीएससी में बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं और गिनने चुने 200-300 पोस्ट रहते हैं, ठीक है, बट अप्लाई लाखों लोग करते हैं, 10 लाख 14 लाख ऐसे लोग करते हैं, ठीक है, पर उसमें सब तो नहीं बनते, बट जो अच्छे से उस प्रोसेस को पार करते हैं ना, वो एक अच्छा इंसान बन जाता है जो अपने एप्लीकेशन को बाहर लगा सकता है, ठीक है। उससे वो एक प्रोसेस में, उस प्रोसेस के दौरान जो इंसान बनता है ना, वो अलग ही लेवल का होता है। जो यहाँ पर पहले स्टार्टिंग में था और जो एंड में हो गया उस प्रोसेस के एंड में, तो वो इंसान पूरा अलग हो जाता है। तो इंटरव्यू की ड्यूरिंग आप जो प्रिपरेशन करोगे वो आपको बहुत अच्छा ग्रूम करेगा और इवेंचुअली आपको हेल्प करेगा अच्छे जॉब में लैंड करने के लिए। तो आप एटलीस्ट मेरा सजेशन है तीन दो, दस भी दे सकते हो, एक भी दे सकते हो, नहीं भी देना है तो मत दो, ठीक है, मतलब वो आपके ऊपर है, पर मेरा सजेशन रहेगा, ठीक है। स्टाइपेंड जो है आपका क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए ऑफ सेलेक्टिंग फर्म। यहाँ ज़्यादा स्टाइपेंड मिल रहा है, यहाँ कम मिल रहा है, भाई तुम तीन साल पैसे कमाने के लिए काम नहीं कर रहे हो, तुमको एक्सपोजर चाहिए। articleship में कितना भी हो, कितना भी हो, ज़्यादा स्टाइपेंड कोई दे नहीं सकते, क्योंकि आईसीआई के लिमिट है, आईसीआई के लिमिट बहुत मिनिमम स्टाइपेंड बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आप पैसा कमाने नहीं जा रहे हो, आप एक्सपीरियंस कमाने जा रहे हो। आप वहाँ, और देखना कई छोटी फर्म में मैंने ये भी देखा है पुणे में कि कई छोटी फर्म जहाँ आर्टिकल नहीं जाते वहाँ पर स्टाइपेंड वो ज़्यादा देते हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार। क्यों देते हैं? मैं पूछूँ, मैं उसमें एनालाइज किया तो वहाँ पर बच्चे स्टाइपेंड के चक्कर में आए थे, वहाँ काम कुछ नहीं रहता, वहाँ पर उनका charteredaccountant नहीं बनते, वो अकाउंटेंट बन के रह जाते हैं, मतलब मुनीम, मतलब खाली अकाउंटिंग एंट्री पोस्ट कर रहे हैं। आप प्लीज़ ऐसा मत करना, स्टाइफंड के बेसिस में फर्म को सेलेक्ट या रिजेक्ट मत करना। मैं जहां फर्स्ट ईयर में काम करता था, तीन चार और पाँच था, थ्री थाउजेंड फर्स्ट ईयर में, फोर थाउजेंड सेकेंड में और फिर फाइव थाउजेंड थर्ड में, ठीक है। तो वहाँ पैसा ज़्यादा नहीं मिल रहा था, बट मेरे को एक्सपोजर इतना मिला। मैं एक साल मैं चेन्नई घूमा हूँ, होसुर घूमा हूँ, उसके बाद फिर बेंगलोर गया हूँ, फिर मुंबई गया हूँ, इतने three star hotel five star hotel में अच्छा अच्छा एक्सपोजर, सब लिस्टेड कंपनी थी मेरी। उसके बाद रायपुर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, मतलब वीआईपी ट्रीटमेंट, ठीक है। मैं ट्रीटमेंट के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये तो बाय प्रोडक्ट है। आप मतलब काम में जाओगे ना, ऐसा स्टेज आ गया था मेरे पास तो कि मैं बाहर जा जा के, मतलब आप लोग को ऐसा लगता होगा ना कि बाहर जाएंगे तो अपन ये खाएंगे वो खाएंगे, सब खाओगे, ठीक है, हर चीज़ मिलेगा आपको, क्योंकि अच्छा एक्सपोजर मिल रहा है। तो बाहर इतना रह लिया था मैं साल भर कि वो फेज आ गया था कि मैं वहाँ पर, मैं वेज हूँ तो वहाँ पनीर ऑर्डर करने की जगह मैं क्या ऑर्डर करता पता है, नॉर्मल गोभी आलू, ये सब ऑर्डर करना। तो वो आपको पता चल जाएगा कि आप कौन से फेज में आओगे, मतलब आप इतना बाहर रह लियो कि आपको आप घर वाला फीलिंग चाहिए, ठीक है। तो आप अच्छी फर्म में जाओगे तो आप ऐसा चीज़ में लैंड करोगे कि आपको बाहर का एक्सपोजर। हमारे फर्म से इंटरनेशनल भी भेजा जाता था, ठीक है, वो मैं क्लाइंट का नाम ये सब नहीं बता सकता, बट इंटरनेशनल ऑडिट के लिए भी जाते थे आर्टिकल्स, ठीक है। तो ऐसा एक्सपोजर मिलेगा तो मतलब हमारा फर्म बिग फोर के बाद दूसरे तीसरे नंबर में आ जाता था, ठीक है। तो इतनी अच्छी फर्म थी मेरी, ठीक है। और मेरे को तो बाय गॉड ग्रेस और मेरी थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी मेहनत, क्योंकि देखो हर चीज़ मेरी मेहनत से नहीं हो सकता। मैंने तो खाली एक मेहनत किया जो इंटरव्यू दे दिया, बट इंटरव्यू दिया वहाँ तक मैं पहुँचा कैसे, मेरा जो नेटवर्क था, मेरे ओरिएंटेशन कोर्स में जो फ्रेंड्स थे उन लोग कहाँ जा रहे थे, सब चीज़ पता किया, उसके बेस्ट इंटरव्यू दिया तो मैं सेलेक्ट हो गया, ठीक है। मान लो मेरे को पता ही नहीं रहता कि कहाँ देना है क्या देना है, इसलिए तो क्या बोलते हैं, मेरे को अगर मान लो पता ही नहीं रहता तो मैं कहीं जा ही नहीं पाता, इसलिए मैं आपके लिए ये video बना रहा हूँ ताकि आपके लिए हेल्पफुल हो, ठीक है। तो स्टाइफंड आपको क्राइटेरिया नहीं रखना है, दस हज़ार दे पंद्रह हज़ार दे, भैया तीन ही साल देगा, उसके बाद आप क्या करोगे, ठीक है।
और एट लास्ट मैं आपको बोलूँगा कि आप industrial training के लिए जाओ जाओ जाओ, ये मेरा रहता है। जैसे मैं थर्ड ईयर में कोशिश किया था कि मैं क्रेडिट स्विस में जाऊँ, क्रेडिट स्विस से मेरे को कॉल आ गया, मेरा सीवी सेलेक्ट हो गया, ठीक है, उसके हर चीज़ हो गया, मेरा प्रोसेस पहला इंटरव्यू हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, उसके आखिरी में मेरा ही जाने का नहीं हुआ, ठीक है। और मेरे को फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ का आ, मतलब छः लाख का पैकेज था, ठीक है। उसके बाद मोस्ट केस में बताता हूँ industrial training में क्या होता है, आपका जॉब वहाँ पक्का हो जाता है। आप अगर अच्छा परफॉर्म किए, ठीक है, और उसके बाद अच्छा परफॉर्म कर लिया, उसके बाद सीए निकल गया, तो आपका जैसे मेरा छः लाख का पैकेज था क्रेडिट स्विस में पुणे में, ठीक है, था, मतलब मैंने गया नहीं, मैं गया नहीं, उसका रीज़न मैं एक बार आपको अलग से बता दूंगा क्यों नहीं गया, क्या है, फिर मेरे को क्या अपॉर्चुनिटी मिल गई, मेरे को किस फील्ड में जाना था, वो सब चेंज हो गया। बट मैं उस प्रोसेस में तो गया। बहुत अच्छी अच्छी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म है और बहुत और भी है, ठीक है। आप बोलोगे तो मैं इंटरव्यू शेड्यूल करवा दूंगा, मेरे कई दोस्त लोग हर बड़े बड़े जगह काम करते हैं, ठीक है। तो आप बोलोगे तो industrial training कैसे की हम, वो एचआर का नंबर, ये भी स्किल है, आप एचआर का नंबर कहाँ से ला रहे हो, क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, तो हर चीज़ आपको चाहिए तो आप मेरे को पर्सनली बता देना, मैं कर दूंगा, ठीक है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप industrial training करो, और जो भी टॉपिक पे आपको, जिस भी टॉपिक पे आपको video चाहिए आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। इसी के साथ मैं ये video एंड करता हूँ, क्योंकि और मतलब क्योंकि इसमें इतना ही मैं तो मेरे को जो लगा हर चीज़, हर चीज़ में बात करके कम से कम मैं दस पंद्रह लोग को परेशान किया उनके, अब तो सीए बन गए हैं, हर चीज़ हो गया है, अच्छे अच्छे जगह में बिग फोर्स में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे खुद का प्रैक्टिस कर लिए हैं, मतलब ऐसा ऐसा बहुत डिफरेंट। तो उन लोग को क्या क्या प्रॉब्लम फेस हुआ, उन लोग कैसे उसको ओवरकम किया और क्या क्या प्रॉब्लम मेरे को फेस हुआ, तो उसके हिसाब से मैं ये सब video बनाया था, ठीक है। I hope आपको पसंद आया होगा। मैं ऐसी video, ऐसी video देखो, मैं कंटेंट क्रिएटर नहीं हूँ, यूट्यूबर नहीं हूँ कि मैं आके कुछ भी video बनाते रहूँ। मैं जो जिस चीज़ में आपका पेन पॉइंट है उस चीज़ का सॉल्यूशन के लिए video बनाऊंगा। और हमारा ये जो चैनल है वो आप देखेंगे तो हर रिलेवेंट टॉपिक के ऊपर ही बनाता है, ठीक है। आपको सीए फाउंडेशन हो गया या फिर सीए, सीए इंटर का हो गया, अगर क्लासेस चाहिए तो मैं वो अकाउंट्स पढ़ाता हूँ उसमें, ठीक है। आपको डेमो चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं जो नंबर दिया हुआ है। और आपको किसी भी चीज़ का पर्सनल डाउट है तो आप मेरे को बताइए कमेंट में, या फिर इस नंबर पे फ़ोन करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। But please please phone direct मत करिएगा, क्योंकि आप मैसेज ड्रॉप कर देंगे तो वो मेरे लिए कन्वीनियंट होगा, क्योंकि फ़ोन मान लो एकदम इमरजेंसी कंडीशन है तो आप ड्रॉप कर दो कमेंट, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो चलो इस video को एंड करते हैं, एंड thank you आप इतने देर रुक के इस video को सुने। चलो thank you very much, bye.